अस्लाम उलेकुम दोस्तों आज मैं आपको अजरत अली की पचास बाते बता रही हूँ और ये बाते आपकी जिंदगी में बहुत एहमियत देगी. एक, अकलमंद अपने आपको नीचा रखकर बुलंदी हासिल करता है और नादान अपने आपको बड़ा समझ कर जिल्लत उठाता है. दो, कम खाने में सेहत है, कम बोलने में समझदारी है और कम सोना इबादत है. 3. मुश्किल दरीन काम बहतरीन लोगों के हिस्से में आते हैं, क्योंकि वो उसे हल करने की सलाहियत रखते है. 4. जहा तक हो सके लालच से बचों लालच में जिल्लत ही जिल्लत है. 5. जो तुम्हारी खामोशी से तुम्हारी तकलीफ का अंदाजा ना कर सके उसके सामने जुबान से इजहार करना सिर्फ लफजों को बरबाद करना है. 6. जिसकी अमीरी उसके लिबास में हो वो हमेशा फकीर रहेगा और जिसकी अमीरी उसके दिल में हो वो हमेशा सुखी रहेगा साथ, हमेशा उस इनसान के करीब रहो जो तुम्हें खुश रखे लेकिन उस इनसान के और भी करीब रहो जो तुम्हारे बगेर खुश ना रह पाए 8. खुबसुरत इंसान से मोहबबत नहीं होती बलकि जिस इनसान से मोहबबत होती है वो खुबसुरत लगने लगता है 9. दौलत को कदमों की खाक बना कर रखो क्योंकि जब खाक सर पर लगती है तो वो कब्र कहलाती है 10. जूट बोलकर जीतने से बहतर है सच बोलकर हार जाओ 11. जब तुम्हरी मुखालिफत हद से बढ़ने लगे तो समझ लो कि अल्ला तुम्ही कोई मुकाम देने वाला है 12. इल्म की वजह से दोस्तों में इजाफा बढ़ोतरी होती है और दौलत की वजह से दुश्मनों में इजाफा होता है 13. अगर किसी के बारे में जानना चाहते हो तो पता करो कि वो शक्स किसके साथ उठता बैठता है 14. राज्य का खजाना और सुविधाई मेरे और मेरे परिवार के उपभोग के लिए नहीं है, मैं बस इनका रखवाला हूँ 15. किसी का एब बुराई तलाश करने वाले की मिसाल उस मक्खी के जैसी है जो सारा खुबसूरत जिस्म छोड सिर्फ सक्षम पर बैठती है 16. पूर्ण विश्वास के साथ सोना संदेह की स्थिती में नमाज पढ़ने से बहतर है 17. जिसको तुम से सच्छी मोहबबत होगी, वह तुमको व्यर्थ और नाजायस कामों से रोकेगा 18. जब मेरा जी चाहता है के मैं अपने रब से बात करूँ तो मैं नमाज पढ़ता हूँ 19. किसी की आंख तुम्हारी वज़े से नम न हो क्योंकि तुम्हें उसके हर एक आंसु का कर्स चुकाना होगा 20. कभी तुम दुसरों के लिए दिल से दुवा मांग कर देखो तुम्हें अपने लिए मांगने की जरूरत नहीं पढ़ेगी 21. जो इनसान सजदो में रोता है, उसे तकदीर पर रोना नहीं पढ़ता 22. गरीब वो है जिसका कोई दोस्त न हो 23. रिजग के पीछे अपना इमान कभी खराब मत करो क्योंकि नसीब का रिजग इनसान को ऐसे तलाश करता है जैसे मरने वाले को मौत 24. इनसान का अपने दुश्मन से इंतकाम का सबसे अच्छा तरीका ये है कि वो अपनी खुबियों में इजाफा कर दे 25. इनसान की जुबान उसकी अक्ल का पता देती है और आदमी अपनी जुबान के नीचे छुपा होता है 26. दोस्तों के गम में शामिल हुआ करो हर हाल में लेकिन खुशियों में तब तक न जाना जब तक वो खुद न बुलाए 27. एक तियार, ताक्त और दौलत ऐसी चीजे हैं जिनके मिलने से लोग बदलते नहीं नकाब, होते हैं 28. अगर दोस्त बनाना तुम्हारी कमजूरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इनसान हो 29. इनसान मायूस और परेशान इसलिए होता है, क्योंकि वो अपने रब को राजी करने के बजाए लोगों को राजी करने में लगा रहता है 30. कभी भी अपनी जिस्मानी ताकत और दौलत पर भरोसा ना करना क्योंकि बीमारी और गरीवी आने में देर नहीं लगती 31. जिल्लत उठाने से बहतर है तकलीफ उठाओ 32. तुम्हारे नफस की कीमत जन्नत है, इसे जन्नत से कम कीमत पे ना बेचना 33. हमेशा समझोता करना सिखो क्योंकि थोड़ा सा जुक जाना किसी रिष्टे का हमेशा के लिए तूट जाने से बहतर है 34. जो लोग सिर्फ तुम्हे काम के वक्त याद करते है उन लोगों के काम जरूर आओ क्यूंके वो अंधेरों में रोशनी धून्धते है और वो रोशनी तुम हो 35. दुनिया अमल की जगह है, मौत के बाद हम को और तुम्हें पता चलेगा 36. हमेशा जलिमों का दुश्मन और मजलूमों का मददगार बन कर रहना 37. कोई गुनाह लजज़त के लिए मत करना क्योंकि लज़ज़त खत्म गुनाह बाकी रहेगा और कोई नेकी तकलीफ की वज़े से मत छोड़ना क्योंकि तकलीफ खत्म हो जाएगी पर नेकी बाकी रहेगी 38. जब निमतों पर शुक्र अदा किया जाए तो वो कभी खत्म नहीं होती 49. जाहिल के सामने अकेकी बात मत करो पहले वो बहस करेगा फिर अपनी हार देखकर दुश्मन हो जाएगा 40. एक जमाना ऐसा भी आएगा कि लोग अपने रब को भूल जाएंगे लिबास बहुत कीमती पहन कर बाजार में अकड़ कर चलेगे और इस बात से बेखबर होंगे कि उसी बाजार में उनका कफन मौजूद है 41. अगर कोई शक्स अपनी भूख मिटाने के लिए रोटी चोरी करे तो चोर के हाथ कातने के बजाए बादशा के हाथ काते जाए 42. तुम जो एक गाली मजाक और गुस्से में देते हो उससे तुम्हारी कब्र में एक बिच्छू बनता है 43. जब गुनाह के बावजूद अल्लाह की नेमते मुसलसल तुम्हें मिलती रहे तो तुम होशेयार हो जाना के तुम्हारा हिसाब करिब और सक्त तरिन है 44. किसी ने हजरत अली रजी से पूछा के जिनकी मान नहीं होती उनके बच्छों को दुआ कौन देता है 45. अपने फर्माया के कोई जील अगर सुख भी जाय तो मिट्टी से नमी नहीं जाती इसी तरह मां के इंतेकाल के बाद भी अपनी ओलाद को दुआ देती रहती है 45. अपने जिस्म को जरूरत से ज्यादा न सवारों क्योंकि इसे तो मिट्टी में मिल जाना है 46. नेक लोगों की सोहबत से हमेशा भलाए ही मिलती है क्योंकि हवा जब फूलों से गुजरती है तो वो भी खुशबुदार हो जाती है 47. नमाज की फिक्र अपने उपर फर्स कर लो खुदा की कसम दुनिया की फिक्र से आजाद हो जाओगे और काम्या भी तुम्हारे कद्म चुम्यांगी 48. किसी ने हजरत अली से पुछा दोस्त और भाई में क्या फर्क है 48. हजरत अली ने फर्माया, भाई सोना है और दोस्त हीरा है उस आदमी ने कहा, आपने भाई को कम कीमत और दोस्त को ज़्यादा कीमती चीज से क्यू तशबीह दी 49. अखलाक एक दुकान है और जबान उसका ताला है 50. जिस इंसान में वफादारी नहीं उससे दोस्ती का मतलब है खुद को जलील करना